बिस्मिल्य रह्मान रहीम, असलाम वालीकुम, वेलकम इन मैं कंदुर रह्मान कोकिंग बेली, आज हम बनाने जा रहे हैं मसूर की दाल गोश्ट, लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब उसमें शामिल है गोश्ट, देर पाउ, मसूर की दाल, एक पाउ, अभी मैं दाल को वाश्ट करके सौक कर दूंगी, इतनी देर हम गोश्ट को कुक करेंगे तो इतनी देर में हमारी दाल अच्छी तरह पूल जाएगी, ओल 300 एमिल, ओल मैंने यहां इसलिए ज्याद दिया है क्योंकि मैं इसमें से हाफ ओईल भगार के लिए यूज़ करूँगी, टिमाटर मिडियम साइज के दो अदद, प्यास बड़ी एक अदद, लहसन अद्रका पैस, टू टेबल स्पून, पिसी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून, नमक, वन टेबल स्पून, गरम मसाला, हाफ टेबल स्पून, दही, त्री टेबल स्पून, हल्दी पॉडर, वन टी स्पून, तेस पत्ते, दो अदद, हरी मिर्च, तीन अदद, बड़ी लाइची, दो अदद, लों, छे अदद, हर अधनिया गार्निश के लिए, तो चलिए हम अपना मसूर की दालगोश बनाने चलते ह हैं, तो हम इसे पहले में कड़ः के अंदर ऑईल शामिर कर रही हूं और इसे गरम होने देते हैं, देखिए, अब मैं इसमें शामिर कर रही हूं प्यास, और प्यास को हम इतना प्राइच कर देंगे, कि लाइट गॉल्डन हो जाए, देखिए, प्यास हमारी होग ही है, ला हानी खुश्क हो जाए और इसका गालर चेंज हो जाए देखिए गोश्च का कलर चेंज हो गया है अब मैं इसमेड्ग करने लैसन डर्त का पेस्ट है कम ile AM इसे मज़ीद दू मिनट लेसन डर्त के पेस्ट में फ्राई कर लेते हैं लेसे न द्रग के पैस्ट मर फ्राई करने के बाद अब मैं एट करें हूं इसमें गरम मसाला गरम मसाले के होती अब मैं इसमें एट करें हूं हल्दी पॉर्डर, पिसी लाल मिर्च पॉर्डर और नमक इन चीदों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और इसमें थोड़ सा पानी एट कर देते हैं यहां थोड़ सा पानी एट करने के दो फायदे होते हैं एक तो यह कि आईल गरम होता है और पॉर्डर फॉर्म के मसाले एट करते ही मसाले जले से महफूस देते हैं что मतलब मसाला हमारा अच्छी तरह से ब्ोन गया है अब मैं इस में एककर रहे हूं कटे हुए टिमाटब और दही इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करके अब मैं इने देखिए टिमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं अब हमेने स्पून की मज़़स से मैश कर लेते हैं अब मैं इसमें आठ गलास पानी एड़ कर रही हूं ताकि हमारा गोश टेंडर हो जाए डाल एड़ करते वक्त मैं मज़ीद पानी एड़ नहीं करूंगी क्योंकि इस वक्त मैं इतना पानी एड़ कर दिया है कि इसी पानी में हमारा गोश और दाल दोनों टेंडर हो जाए और जब गोश 90% टेंडर हो जाएगा उस वक्त मैं सॉक की हुई डाल एड़ कर दूंगी अब मैं फिलेम की लोग को इतना कर दूंगे के धीमी धीमी आज पे गोश अच्छी तरह टेंडर हो जाए 45 मिनट हो गए हैं अब हम गोश को देख लेते हैं देखिए दाल कितनी अच्छी तरह से फूल गई है अब मैं इसका पानी ड्रैन करके दाल को एट कर लेती हूँ अब हम दाल को अच्छी तरह से मिक्स करके 25-30 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे धीमी आज पे ताके हमारी दाल अच्छी तरह टेंडर हो जाए 30 मिनट हो गए हैं और हमारी दाल भी अच्छी तरह से गल गई है अब मैं इसे घोटी की मदद से थोड़ा घोट लूँगी ताके हमारी दाल जो है वो जड़ा यगजा हो जाए बोटियों को साइड में करके आप आइस तगी से इसके अंदर घोटा चलाएं कि दाल आपके अच्छी तरह से मेश हो जाए दाल को मैंने घोट लिया है अब मैं स्मेट कर रही हूँ पिसा हुआ गरम मसाला चौप की हुई हरी मिर्च और हरा दनिया और अब हम फिलेम को कर देंगे ओफ अब हम इसके भगार के तैयारी करते हैं सबसे पहले मैं पैन के अंदर औल शामिल कर लेती हूँ और औल को थोड़ा गरम होने देते हैं यहां भगार के लिए मैंने एक अदद पैस लिये जिसे मैंने स्लाइस में काट लिया है कुझ जवे देशी लेसन के लिए ने टूपीर्स में कटिंग कर लिया है और हाफ टी स्पुन जीरा लिया है पहले हम ओल के अंदर पैस और लेसन अट करेंगे क्योंके लसन और प्याद देर में फ्राई होते हैं और जीरा जल दी इसलिए हम जीरे को देर से ही एड़ करेंगे वरना हमारा जीरा जल जाएगा प्याद और लसन हमारे गॉर्डन हो गए हैं अब मैं इसमें अट कर रही हूं जीरा और फलेमको कर देते हैं हम oaf देखिए बगार हमारा तयार हम इस बगार को डाल के अडिक करके डाल करको कवर कर देढ chilli है डाल बहुती टेस्टी बनी है और देखिए कलर भी कितना प्यारा आया है अब मैं इसे डिश आउट कर लेती हूँ अगर मैं रेसिपी आपको पसंद आईए तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपना बहुत ज्यादा ख्याल रुकिए है इंशाला मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज